जो आज मेरी असफलता पर मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं, भैया थोड़ा सा इंतज़ार और कर लो, मैं तुम्हें पूरी तरीके से अचंभित कर दूंगा। नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। अगर इस एटीट्यूड के साथ में आप अपनी तैयारी को करते हो, ये एटीट्यूड रखते हो, सामने वाले को, अपने विरोधी को, आपसे जलने वालों को कुछ नहीं कहना है, मन के अंदर ही ये सोचना है कि भैया आज तुम हंस रहे हो, जरा सा थोड़ा सा इंतज़ार और करो, मैं अपने ही परिणाम से तुम्हें अचंभित कर दूंगा। आज तुम्हें हंसी आ रही है मेरे परिणाम पर, मुझ पर, नेक्स्ट टाइम जो परिणाम आएगा वो तुम्हें अचंभित कर देगा। इस एटीट्यूड के साथ में, इस जज्बे के साथ में अपने तैयारी करो भैया। असफलता कोई बड़ी चीज़ नहीं है। असफलता मिली तभी तो दिमाग है जो ठिकाने आया कि भैया मैंने ये ये कमियां की थी, ये ये गड़बड़ की थी और अब की बार मुझे ये गड़बड़ नहीं करनी है। विशेष तौर से इन्हीं गड़बड़ जो हुई थी उनको है जो दूर करना है। यही चीज़ तो सफलता की ओर ले जाती है। तो भैया इतना निराश होने की, हताश होने की, लोगों से भागने की, क्या ही हो गया, मेरी तो ज़िंदगी उजड़ गई, इतना सोचने की आवश्यकता नहीं है। अपने हथियार, अपनी किताबें झाड़ो, उठाओ, चुपचाप शांतचित्त होकर लग जाओ। लोगों को बताओ मत कि पढ़ रहा हूँ, लोगों को कहो भैया पढ़ ही नहीं रहे हम तो। प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से बाहरी दबाव लो ही ना, और चुपचाप घायल शेर की तरह साहब अपने लक्ष्य पर निशाना साध दो। और इस तरीके से केंद्रस्थ होकर निशाना साधना है कि जो झपट्टा मारो उससे है जो, जिस तरीके से शेर, घायल शेर झपट्टा मारता है तो शिकार को छोड़ता नहीं है, उसी तरीके से तुम्हें अपने लक्ष्य को है जो नहीं छोड़ना है। प्रारंभ करते हैं माखनलाल चतुर्वेदी को। कविकुल सीरीज के अंदर हम रोज अलग अलग कवियों को पढ़ रहे हैं, जो कि आप चाहे NET की परीक्षा दे रहे हो, चाहे कॉलेज वाली दे रहे हो, कॉलेज लेक्चर वाली, चाहे स्कूल लेक्चर की देने वाले हो, चाहे ग्रेड सेकंड की देने वाले हो, या फिर अन्य भर्ती परीक्षाएं जो राजस्थान से बाहर वाली है, अलग स्टेट की, लेकिन हिंदी विषय संबंध रखती है, उन तमाम भर्ती परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। माखनलाल चतुर्वेदी जन्म की बात करें, जन्म के विषय में जिक्र आता है कि अठारह सौ नवासी में होता है जन्म, अठारह सौ नवासी ईस्वी में। निधन की बात आए तो निधन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, जन्म और निधन। और जन्म स्थान, जन्म स्थान की बात करें, जन्म स्थान की, तो जन्म स्थान भैया क्या हो जाएगा? होशंगाबाद जिला, होशंगाबाद जिला हो जाएगा। और गांव का नाम अगर ध्यान में रखो तो गांव बाबई नाम का गांव, ये होशंगाबाद जिला बाबई नाम का गांव कहाँ पर है? एमपी में पड़ता है, मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये इतना सा इनका जन्म और निधन का मामला है, ठीक है। उपनाम, या इनको यूं कहूँ सीधा सीधा कि एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय, एक भारतीय आत्मा के नाम से क्या थे? बेहद प्रसिद्ध थे, बहुत ही प्रसिद्ध थे एक भारतीय आत्मा नाम से। कौन? माखनलाल चतुर्वेदी। देखिए इत्मीनान से सुनते रहे ना आप, अगर लिखो तो अच्छी बात है, नहीं लिखो इत्मीनान से धैर्य से सुनते भी रहे तो अपना जो पढ़ाने का जो शैली है, छोटे छोटे वीडियो होते हैं, आराम से पढ़ाते हैं और फालतू की चीज़ें हमें आती नहीं है, अनर्गल प्रलाप नहीं आता, अनर्गल बातचीत नहीं आती, सीधा सीधा कंटेंट की बात करते हैं। तो जो सीरियस विद्यार्थी होता है उसे कंटेंट से ही मतलब होता है, ठीक है। और भारतीय आत्मा नाम से प्रसिद्ध थे, यहाँ तक बात है जो हो गई। इनकी रचनाओं में हम बात करें तो रचनाओं में देखिए, एक रचना आती है अमीर इरादे गरीब इरादे, अमीर इरादे गरीब इरादे, गरीब इरादे, ठीक है। ये गद्य साहित्य है, गद्य में लिखा गया है। और ये क्या था? निबंध था। ये क्या है? निबंध है। और एक समय के पांव, समय के पांव, समय के पांव आप पूछोगे क्या है सर? समय के पांव ध्यान में रखना, एक संस्मरण है इनका। क्या है? संस्मरण है। विधा भी ध्यान में रख लेना। समय के पांव क्या है? संस्मरण है। एक कृष्णार्जुन युद्ध, यहां लिख देता हूं मैं, कृष्णार्जुन युद्ध, ये भी इनका ही कृति है जो कि क्या है? नाटक है, ठीक है। और अमीर इरादे गरीब इरादे ये जो है इस इसका समय मिलता है 1960। क्या मिलता है? 1960 समय मिलता है। समय के पावन जो संस्मरण है इसका उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ। और ना कृष्णार्जुन युद्ध वाली नाटक की हमने बात की तो इसका समय मिलता है कृष्णार्जुन युद्ध का उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ अठारह, ठीक है। यहाँ तक आगे देखते हैं कुछ और रचनाएं। आगे इनकी रचनाओं में हम बात करें तो रचनाएं लिखिए आप, प्रमुख रचनाएं, जिनमें हम देखें, सबसे पहले आप देख लो कहानी संग्रह, और रचनाओं में भी क्या कहानी संग्रह, अगर पूछ ले इसकी विधा क्या है तो ध्यान में रखना कहानी होगी। वनवासी, वनवासी, कला का अनुवाद, वनवासी कला का अनुवाद, ठीक है, ये क्या हो जाएंगे, कहानी संग्रह हो जाएंगे। और इनकी एक रचना मिलती है, ये कहानी संग्रह नहीं, ये गद्य साहित्य में ही है, साहित्य देवता, बहुत प्रसिद्ध है साहित्य देवता रचना। आप रचनाएं लिखकर सारी एक साथ लिखते रहें। साहित्य देवता, समय उन्नीस सौ बयालीस, कितना, उन्नीस सौ बयालीस। आगे देखिए रचनाओं में आगे हम देखते हैं एक इनकी प्रसिद्ध रचना जो बहुत बार परीक्षा में पूछी गई है, क्या, हिम किरीटनी, हिम किरीटनी। और एक और है हिम तरंगिणी, हिम तरंगिणी, हिम तरंगिणी, ये दोनों बेहद प्रसिद्ध है, कई बार पूछी गई है। तो हिम किरीटनी जो है इस पर तो इनको देव पुरस्कार मिला। कौन सा? हिम किरीटनी रचना पर तो देव पुरस्कार मिला। हिम तरंगिणी इसके ऊपर मिला इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार। कौन सा? साहित्य अकादमी पुरस्कार। हिम किरीटनी पर देव पुरस्कार, हिम तरंगिणी पर साहित्य पुरस्कार। आ, कब? 1955 में। और इसका जो रचनाकाल है हिम किरीटनी का तो रचनाकाल था, आ, नीचे करके लिख लेना आप, हिम किरीटनी का रचनाकाल की अगर बात करें तो उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस देखने को मिलता है। हिम तरंगिणी का रचनाकाल हमें देखने को मिलता है उन्नीस सौ उनपचास, ठीक है। और हिम तरंगिणी पर साहित्य अकादमी, हिम किरीट पर ये <coughs> देव पुरस्कार। अब क्या हुआ कि 1955 में इनको क्या साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल जाता है हिम तरंगिणी पर, लेकिन उन्नीस सौ तिरसठ में ये माफ़ कीजिए यहाँ तो साहित्य अकादमी मिला, लेकिन उन्नीस सौ तिरसठ में इनको पद्म भूषण पुरस्कार भी दिया गया था, जिसको उन्नीस सौ सड़सठ में है जो लौटा दिया इन्होंने। ये बात ध्यान में आप रखना।
या चाहो तो ऊपर कहीं लिख लो नोट करके। उन्नीस सौ तिरसठ में, तिरसठ में क्या मिला? पद्म भूषण मिला इनको, पद्म भूषण मिला। ठीक है। उन्नीस सौ सड़सठ में वापस दे दिया, मतलब लौटा दिया। ठीक है। आगे देखिए, हिम किरीटनी हिम तरंगिणी हो गई, देव पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार हो गया, इनका समय हो गया। इसके बाद में हम देखें तो माता, रचना का नाम माता, जल्दी में आपको मावा लग रहा होगा, माता। समर्पण, समर्पण के बाद में वेणु लो गूंजे धरा, बहुत बार पूछी गई है, वेणु लो गूंजे धरा। फिर बात करें तो मरण ज्वार, मरण ज्वार। फिर बात करें तो ध्रुव वलय, ध्रुव वलय। ठीक है। बिजुरी काजल आंज रही है, ये भी है एक, बिजुरी बिजली काजल आंज रही है। कमेंट करके बताना कि आंजना क्या होता है, आंज रही है। माता के समय की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन आता है। ठीक है। समर्पण की बात करें उन्नीस सौ छप्पन समय देखने को मिलता है। वेणुलो गूंजे धरा की हम बात करें तो उन्नीस सौ साठ देखने को मिलता है। कितना? उन्नीस सौ साठ। और मरण ज्वार का समय देखने को मिलता है उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ। और ध्रुव जो वलय है उन्नीस सौ इक्यासी। और हमने बिजुरी काजल आंज रही इसका देखा तो उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ चौंसठ ये इनका है जो समय रहा है। और ये सारे के सारे क्या है, एक तरीके से काव्य संग्रह हैं। रचनाओं में भी क्या है, काव्य संग्रह है। काव्य संग्रह मतलब पद्य के अंदर है, यूँ कह लीजिए आप। इन्होंने प्रसिद्ध कविताएं लिखी जो कि कई बार सीधी सीधी परीक्षा में पूछी जाती है कि ये कविता किसकी है, तो ध्यान में रखना। कल भी हमने जिक्र किया था कि माखनलाल चतुर्वेदी की कविता पुष्प की अभिलाषा की तर्ज पर है जो इन्होंने ये कविता लिखी है। और किसके बारे में जिक्र किया था कल, वो आप कमेंट करके बताओ। प्रसिद्ध कविताएं करके लिखो, प्रसिद्ध कविताएं। तो चतुर्वेदी जी की प्रसिद्ध कविताओं में मैं बात करूं तो कैदी और कोकिला, कैदी और कोकिला आपने पढ़ी भी होगी यह कविता, कैदी और कोकिला। पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा बहुत प्रसिद्ध कविता है। एक है दीप से दीप जले, दीप से दीप जले, ध्यान जय लिख लेना, जय जले। एक है अमर राष्ट्र, अमर राष्ट्र, ठीक है। और यही प्रसिद्ध है। कांगो का सुन कर्तव्य राग, ये भी देख लेना है, कांगो का सुन कर्तव्य राग अच्छी कविता है, कांगो का सुन कर्तव्य राग, ये इनकी प्रसिद्ध है जो कविताएं हैं। हमने बात करी ली इनके विषय में, देव पुरस्कार मिला, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, पद्म भूषण मिला, देव पुरस्कार को लौटा दिया था इन्होंने, हिम किरीटनी पर मिला, माफ़ कीजिए हिम किरीटनी पर मिला था। अकादमी पुरस्कार इनको मिला था हिम तरंगिणी पर, और तिरसठ में मिला था इनको ये पद्म भूषण, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में इन्होंने लौटा दिया। इन्होंने कुछ संपादन कार्य भी किया था, कुछ रचनाओं का क्या किया था, संपादन कार्य, तो वो भी हम देख लेते हैं। कई बार पूछा जाता है इस पत्रिका का संपादन किसने किया या इस पत्रिका के संपादक मंडल से जुड़े रहे या नहीं रहे। तो एक इनकी है उन्नीस सौ तेरह, किसके, प्रभा के संपादन से भी जुड़े रहे। उन्नीस सौ उन्नीस आता है कर्मवीर के संपादन से भी जुड़े रहे, जो कि क्या थी, साप्ताहिक पत्रिका थी। साप्ताहिक भी, ये भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। एक प्रताप, इससे जुड़े रहे, प्रताप से भी जुड़े, जो कि कानपुर से प्रकाशित होती थी। कहाँ से? कानपुर से प्रकाशन, कानपुर से प्रकाशन होता था। और ये शुरुआत में हमने बात की कि एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा, और साथ ही ये दादा नाम से भी है जो प्रसिद्ध थे, विख्यात थे। तो ये थे माखनलाल चतुर्वेदी जी। और ये बांग्ला, गुजराती, अंग्रेजी, मराठी सब भाषाओं का इनको क्या था, ज्ञान था। चलिए, वीडियो अच्छा लगा, उपयोगी लगा, आपको लगता है कि परीक्षा के अंदर हमारे लिए ये ठीक रहेगा, कहीं ना कहीं सवाल फंस सकता है यहाँ से, तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक कर लेना। और ध्यान में रखना, माखनलाल चतुर्वेदी जो रचनावली है वो कंप्लीट इनकी जो रचनाओं का संग्रह है वो ये भी लिख लो 10 खंडों में। माखनलाल चतुर्वेदी रचनावली। अब सभी रचनाओं का जो भी रचनाकार होते हैं उनका ज़्यादातर नाम उन्हीं की रचनाओं पर रचनावली जुड़ गए, लेकिन विशेष तौर से ये ध्यान में रखना है, संपूर्ण जो इनका साहित्य है ना, संपूर्ण जो साहित्य है माखनलाल चतुर्वेदी का वो क्या है, 10 खंडों में माखनलाल चतुर्वेदी रचनावली में है जो समाहित है, ये ध्यान में रख लेना। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, अपनी ऐप है उसका लिंक मिल जाएगा। ऐप का नाम क्या है, Navsrijan Classes। और यहाँ पर 1st ग्रेड का सुपर 100 हिंदी का बैच चल रहा है, तो आप अभी से अपनी तैयारी को धार देना चाहते हैं, अपने लक्ष्य को निश्चित करना चाहते हैं, टारगेट हिट करना चाहते हैं, तो Navsrijan Classes पर हिंदी का जो सुपर 100 बैच चल रहा है उस कोर्स को आप खरीद सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।